खबरदार बरखुरदार पेश है परमवार चक्कर। परमवार चक्कर में घुसने से पहले कौन था मैं और कैसा था, ये मुझे याद ही न रहेगा। परमवार चक्कर में घुसने के बाद मेरे और परमवार चक्कर के बीच एक जानलेवा निकटता थी, इसका मुझे पता ही न चलेगा। परमवार चक्कर से निकलने पर मैं मुक्त हो जाऊं भले ही, परमवार चक्कर से निकलने पर मैं मुक्त हो जाऊं भले ही, फिर भी परमवार चक्कर की रचना में फर्क ही न पड़ेगा। मरूं या मारूं, मारा जाऊं या जान से मार दूं, इसका फैसला कभी न हो पाएगा। सोया हुआ आदमी जब नींद से उठकर चलता है तो सपनों का संसार उसे दोबारा दिख ही न पाएगा। उस रोशनी में जो निर्णय की रोशनी है, सब कुछ समान होगा क्या? एक पलड़े में नपुंसकता, दूसरे पलड़े में पौरुष, और ठीक तराजू के कांटे पर परमवार चक्कर। असरदार जी गुरु, वाह वाह, आप जो बोले सो फिलहाल।